Hello friends, I am Dr. Shivane Nittal from Senic Dental Clinic. आज हम बात करेंगे मूँ में होने वाले चालो के बारे में. इसे हम medical terms में ulcers कहते हैं. अगर आपके मूँ में बार-बार चाले होते रहते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए? उसके लिए कुछ गरे लो पाए. So, let's start with home remedies for mouth ulcers. First point is avoid hot and spicy food. आपको ज़्यादा गरम और मिर्च वाली चीज़े नहीं खानी हैं. ये आपकी मुखोजा को irritate करता रहेगा और आपके ulcers को ठीक नहीं होने देगा. इसलिए आपको ज़्यादा गरम और मिर्च वाली चीज़े नहीं खानी हैं. अगर आपका digestion क्लीक नहीं रहता तो उससे भी ulcers होते हैं. इसके लिए ज़रूरी हैं आपका digestion क्लीक रहे और आप healthy diet लें. Second point is drink plenty of water. अगर आप पानी कम पीते हैं तो आपका dry mouth रहेगा जिससे ulcers हो सकते हैं. इसलिए आपको दिन में कम से कम तीन से चाल लेटर पानी ज़रूर पीना चाहिए. Next point is नमक पाने के पुर्ले परने चाहिए. आपको दिन में कम से कम तीन से चाल पानी इससे आपकी मुमें सफाई रहेगी और आपकी ulcers जल से जल ती हो जाएंगे. Next point is vitamin B and C supplements. Vitamin B and C की कमी से भी ulcers हो सकते हैं. इसके लिए आप इता सूर के टाप्सुल्स दे सकते हैं. Next point is denture. अगर आप denture पहनते हैं वो आपको तीन से चुब राएं तो वो आपके मुमें चाल बनाता रहेगा. इसके लिए आप अपने dentures के पास जाएं और अपना denture कीप कराएं. So ये थे कुछ points, mouth ulcers के बारे में. Thank you.